ये question आपको दिया गया है और इसको differentiate करना है ठीक है with respect to x लेकिन problem क्या है कि अगर इसको y late करके हम पूरा assume कर ले तो फिर ये variable की power variable system है और plus ये भी आपका separately variable की power variable system है तो दोनों को अलग से आपको deal करना पड़ेगा ठीक है तो अलग से deal करने का मतलब हम क्या कर लेते हैं इस वाले term को हम u माल लेते हैं तो यहाँ लिख लेंगे let u equals to x plus 1 by x की power x हो जाएगा and जो v है वो second वाले को हम v assume कर लेंगे x की power 1 plus 1 by x ये v हो गया ठीक है तो इन दोनों को properly आप अलग से deal करोगे क्योंकि एक साथ आप deal नहीं कर पाओगे ठीक है तो अब हम पहले u को differentiate कर लेते हैं पहले u को simplify करेंगे taking both side log यहाँ लिख लेंगे taking both side taking both side log तो क्या हो जाएगा आपका log of u equals to log of x plus x plus 1 by x to the power x और log की property होती है उस property से ये क्या आजाएगा पीछे आजाएगा ठीक है यहाँ पे या आगे आजाएगा जो भी आप सोचिए side आपके हिसाब से decide होगे अब इसी step में हम क्या कर देंगे differentiation apply कर देंगे ठीक है तो differentiating with respect to x तो क्या हो जाएगा आपका log u का ठीक है log u का आपका क्या होता है x के respect में differentiate करेंगे तो 1 by u du by dx हो जाएगा और that is equal to d by dx of x times log of x plus 1 by x अब यहाँ पे आपके पास 2 function है ठीक है एक आपका x है और दूसरा आपका क्या है x plus 1 by x है दो function का product है तो यहाँ पे आपको क्या apply करना पड़ेगा product rule apply करना पड़ेगा ठीक है तो यहाँ पे हम लोग product rule apply कर लेते हैं क्या हो जाएगा 1 by u du by dx that is equal to first d by dx of second second मतलब कितना हो गया log of x plus 1 by x and second log of x plus 1 by x and d by dx of first first का मतलब अपका x हो गया ठीक है अब देखिए यह u इस side में आ जाएगा तो आपका जो du by dx होगा du by dx that is u times क्या होगे आपका x अच्छा यहाँ पे chain rule लग जाएगा क्योंकि log x का function नहीं है तो पहले log differentiate होगा उसके बाद यह bracket differentiate होगी ठीक है तो log differentiate होगा आपका तो क्या जाएगा जो भी log के अंदर है x plus 1 by x और फिर यह differentiate होगा है ना d by dx of x plus 1 by x तो x का differentiation आपका 1 हो जाएगा और 1 by x का differentiation कितना हो जाएगा minus 1 by x square ठीक है यह कैसे सोच सकते हैं आपके यहाँ देख लीजिए x का तो 1 हो गया plus यह क्या हो जाएगा d by dx of x की पावर minus 1 यहाँ पर आप क्या कर दोगे nxn minus 1 है ना minus 1 x की पावर कितना हो जाएगा minus 1 तो था ही minus 1 और minus 1 यह क्या हो जाएगा आपका minus 2 हो जाएगा x की पावर minus 2 हो गया x की पावर minus 2 को आप क्या लिख लोगे 1 by x square है ना और 1 by x square और यह minus इस plus से multiply हो जाएगा तो यहाँ फिर finally कितना आ जाएगा minus आ जाएगा तो finally 1 minus 1 by x square ही आ गया वही हमने यहाँ bracket में लिख दिया है ठीक तो यह step हम omit करते हैं अच्छा next करेंगे हम लोग plus यहाँ हो जाएगा आपका log of x plus 1 by x and x का 1 हो जाएगा ठीक यहाँ पे फिर LCM ले लोगे आप और फिर आपका उपर जाएगा x तो यह कितना जाएगा आपका du by dx that comes out to be u आपका था क्या u था x plus 1 by x की power x हम place कर देते हैं यहाँ पे LCM ले लेंगे तो इसके नीचे 1 है x इधर multiply होगा 1 इधर multiply होगा तो x square और plus 1 हो जाएगा यह x सबसे उपर चला जाएगा उपर पहले से x है तो वो भी multiply होके x square हो जाएगा तो finally x square upon x square plus 1 यहाँ से produce होगा और फिर यहाँ पे आप LCM लोगे कितना हो जाएगा x square minus 1 upon x square यह bracket होगी तो यह वाला जो x square है यह cancel out हो जाएगा ठीक है plus आपका क्या हो गया log of x plus 1 by x यह ऐसे ही रहेगा यहाँ पे finally manage कर लीजिए क्या हो गया आपका that is x plus 1 by x to the power x and x square minus 1 upon x square plus 1 ठीक है x square plus 1 and plus log of यह हो गया x plus 1 by x यह finally आपका say that is your result number 1 है ना यह आपका क्या आया du by dx आ गया ऐसे ही हम लोग मेहनत करेंगे किसके लिए v को differentiate करने में ठीक है तो आप हम इदर से मिटा दे रहे हैं और v को differentiate कर दे रहे हैं आपे तो यह आपका v क्या था v is x to the power 1 by x टेकिंग बोज साइड लॉग तो लॉग of v equals to क्या हो जाएगा आपका लॉग of x to the power 1 plus 1 by x यह bracket पीछे आ जाएगी power property लॉग की लग जाएगी तो it comes out to be same step में लिख देते हैं 1 plus 1 by x है ना आप नए step में लिखिएगा है ना आप differentiating both side तो differentiating with respect to x both side तो क्या हो जाएगा आपका d by dx of log of v that is equals to d by dx of 1 plus 1 by x and log of x हो जाएगा यहाँ पे आपके पास दो functions का product है एक आपके पास यह bracket है दूसरा आपका क्या हो गया log x हो गया तो यहाँ पे आप product rule लगा दोगे तो first d by dx of second d by dx of log x and second log x d by dx of first first का मतलब कितना हो गया 1 plus 1 by x हो गया ठीक यहाँ पे देखिए यह x का function तो है नहीं तो x के respect में differentiate नहीं होगा यह v का function है तो हमें d by dv करना पड़ेगा लेकिन फिर बाद में dv कहाँ साया तो multiply divided एक तरह से हुआ dv by dx या इसी को आप कह सकते हो कि यह chain rule है अब देखिए यह differentiation कितना हो जाएगा v के respect में जो log v का differentiation है यह 1 by v हो जाएगा ठीक है that is dv by dx and that is equals to कितना हो गया आपका 1 plus 1 by x हैसे ही रहेगा और log x का differentiation 1 by x हो जाएगा plus log x और आपका यहाँ 1 का differentiation 0 हो जाएगा 0 और 1 by x का differentiation minus 1 by x square हो जाएगा ठीक अब यहाँ से आप क्या लिख सकते हो यहाँ से हम इधर लिख दे रहे है एक result आपका इधर पड़ा हुआ है तो that could be written as a dv by dx dv by dx that is equals to v times यहाँ पर LC हम ले लिजिए तो x square plus 1 x square plus 1 upon x और यह 1 by x है तो इससे multiply हो के 1 by x square मतलब नीचे x square हो गया और plus और यह plus और यह minus multiply हो के क्या हो जाएगा minus हो जाएगा 1 by x square log of x और v की जगा पे हम क्या place कर दे v की जगा पे dv by dx v की जगा पे आपका x की power क्या था 1 plus 1 by x तो यह आपका second part का differentiation हो गया that is x square plus 1 upon x square और minus कितना हो जाएगा आपका 1 by x square और log of x इस second part का differentiation हो गया say that is result number 2 ठीक है अब finally आपके पास जो दिया गया था वो u plus v था क्योंकि आपने एक को u माना था दूसरे को v माना था तो आपका u plus v था तो वो आपका y है say y equals to u plus v तो जो original question था y equals to u plus v था तो differentiating with respect to x differentiating with respect to x ये क्या हो जाएगा d by dx of y that is equals to d by dx of u plus d by dx of v अब ये आपको कहां से मिलेगा result number 1 से ठीक है वो सारा result यहां place कर दीजिए और ये कहां से मिलेगा result number 2 से तो आपका dy by dx direct आ गया ठीक है तो काफी लंबा answer दिख रहा है ये 2 question का 1 question हो गया आपके लिए ठीक है तो हम लिख देते हैं बस एक लंबा चौड़ा answer दिखेगा plus 1 plus log of x plus 1 by x ये तो आपका du by dx हो गया plus यही से d by dx है ना तो हम इसको मिटा के ऐसे लिख दे आप समझ लीजिए इसको है ना plus this one तो that is your answer तो ये जो board पे लिखा गया है ये आपका final answer हो गया ये result plus ये result that is dy by dx तो ये आपका अच्छा ये आपका गलत हो गया यहाँ पे हमने जब LCM लिया था previously जा के आप देख सकते हो तो यहाँ पे x होगा ठीक LCM लिया था तो तो x plus 1 और minus denominator सेम है तो हम common denominator कर ले हैं हाँ पे यहीं पे हम लोग कर लेते हैं plus x की power one by one plus x और e हो जाएगा x plus 1 और minus क्या हो जाएगा आपका log x over x square ठीक है तो ये आपका final answer हो गया तो इस two को हम हटा देते हैं that is your final answer रीक्र